Redmi K50i और poco F5 दोनों ही सेम ही प्राइस का फ़ोन है, लेकिन गाइस दोनों फ़ोन के अंदर कौन सा ज़्यादा बेटर है? मैंने बहुत दिन तक यूज़ किया, उसके बाद मैं आप लोग इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेटर होगा लॉन्ग टाइम gaming के लिए। लॉन्ग टाइम यूजर्स के लिए कौन सा फ़ोन में हीटिंग इशू देखने को मिलता है, कौन सा फ़ोन में डेट प्रॉब्लम आ सकता है, जिसको लेकर बहुत सारे बंदे मेरे बहुत सारे भाई पर चिंतित हैं। उसको छोड़कर भी आप लोग जानने वाले हैं कौन सा फ़ोन को आप लोग लॉन्ग टाइम तक यूज़ कर सकते हो, कौन सा फ़ोन आपको प्रॉब्लम नहीं देगा, कौन सा फ़ोन का camera ज़्यादा बेटर है, बैटरी लाइफ कौन सा फ़ोन में ज़्यादा बेटर है, कौन सा फ़ोन में बैटरी ड्रेन इशू है। ज़्यादातर लोग दोनों फ़ोन के अंदर gaming के लिए फ़ोन को परचेस करना चाहोगे तो दोनों के अंदर नाइनटी पीस कौन सा फ़ोन में ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, लॉन्ग टाइम gaming के लिए कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेटर है, स्पोर्ट वगैरह खेलने के लिए, सबके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। जो लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो, वीडियो वगैरह एक्सपोर्ट करते हो, उन लोगों के लिए कौन सा फ़ोन बेटर होगा, सबके बारे में हम लोग वीडियो के अंदर डिटेल्स में बात करने वाले हैं।
और अगर आप लोग
ये वीडियो को एंड तक पूरा देखते हो यूट्यूब पर आपको इसी टॉपिक के ऊपर और कोई वीडियो देखना नहीं होगा। तो चैनल पर सब्सक्राइब करते अगर न्यू हो तो ऐसे वैल्यूएबल और जेन्युइन कंटेंट चैनल के अंदर देखने को मिल जाता है। आप लोग सपोर्ट करोगे, हम लोग इंप्रूव करते जाएंगे, तो इसके लिए भाई सपोर्ट बहुत ज़्यादा जरूरी है। चलो अभी ज़्यादा वेस्ट ना करके सीधा कंपेयर स्टार्ट करते हैं।
पहले हम लोग बात कर रहे थे गाइस फोन का डिस्प्ले का। Redmi K50i के अंदर देखने को मिलता है एक F F S L C D display, जिसका गाइस पीक ब्राइटनेस देखने को मिलता है 650 नीट्स का, 144 हर्ट्ज का हम लोग को फोन के अंदर रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। अदरवाइज बात करें poco F5 के, इसके अंदर हम लोग को E four AMOLED display देखने को मिलता है, इसका 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, उसके साथ गाइस हम लोग को poco F5 के अंदर 1000 नीट्स का पीक ब्राइटनेस भी देखने को मिलेगा। तो एक बार गाइस दोनों के अंदर बात करें सेमी प्राइस के अंदर, तो एक बार मैं पिक करता है एमोलेड डिस्प्ले को। तो एमोलेड डिस्प्ले उन लोगों को परचेस करना है जो लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पर कंटेंट वगैरह कंज्यूम करते हो, बहुत ज़्यादा वीडियोस वगैरह देखते हो उन लोगों के लिए। लेकिन गाइस यहाँ पर अगर आप लोग gaming के लिए परचेस करना चाहते हो तो गाइस I P S display में ज़्यादा अच्छा gaming हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर कोई टच इशू हम लोग को डिस्प्ले के अंदर देखने को नहीं मिलता, बहुत कम देखने को मिलता है। एमोलेड के अंदर काफ़ी बार ऐसा प्रॉब्लम वगैरह आता है, और जो ग्रीन लाइन इशू वगैरह भी आ रहा है वो भी यार I P S display के अंदर देखने को नहीं मिलता। तो अगर कॉस्ट कटिंग वाला डिस्प्ले चाहिए तो यहाँ पर I P S की तरफ आप लोग जा सकते हो, जिसका मेंटेनेंस कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा कम है, और एक बार गिर के टूटता भी ज़्यादा एमोलेड ही है। तो इसके लिए गाइज आपको जो भी अच्छा लगता है आप लोग उसकी तरफ जा सकते हो। तो कैसे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो कि परफॉर्मेंस, प्रोसेसर और gaming.
poco F5 के अंदर देखने को मिलता है snapdragon 7 plus gen 2 का प्रोसेसर, और वही तरफ Redmi K50i के अंदर देखने को मिलता है MediaTek Dimensity 8100 का प्रोसेसर। दोनों के अंदर कैसे बात करें, दोनों के अंदर AnTuTu score का, poco F5 में गाइस हम लोग को 10 लाख से ज़्यादा हम लोग को AnTuTu score देखने को मिलेगा, और Redmi K50i में 8 लाख के करीब हम लोग को 8 लाख से थोड़ा सा ज़्यादा AnTuTu score देखने को मिलेगा। लेकिन अगर बात करें दोनों के अंदर रियल लाइफ gaming का, हाँ परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है, पर ज़्यादा powerful processor Snapdragon 7 plus gen 2 है, और स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर लॉन्ग टाइम यूज़ के लिए भी ज़्यादा बेटर होता है।
दोनों ही प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल और काफ़ी ज़्यादा स्टेबल भी है, लेकिन गाइस ज़्यादा स्टेबिलिटी
बेटर देखने को मिलेगा डायमेंसिटी 8100 में।
और अभी मीडियाटेक काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है भाई, काफ़ी ज़्यादा stable processor Dimensity eight one zero zero eight two zero zero दोनों प्रोसेसर देखने को मिला है। सो अगर आप लोग gaming के लिए फ़ोन को परचेस करना चाहते हो उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं गाइस। तो इस बार दोनों ही फ़ोन के अंदर आप लोग 90 एफपीएस पर gaming कर सकते हो, लेकिन अगर बात करें रियल लाइफ gaming का, poco F5 guys फिलहाल 90 एफपीएस gaming के लिए है नहीं, क्योंकि इसके अंदर का जो एफपीएस निकल के आता है, बहुत सारे लोग यहाँ पर बोलते हैं फ़ोन के अंदर वन ट्वेंटी एफपीएस पर gaming चलता है, नाइन्टी एफपीएस चिपक कर आता है। वो गाइस यहाँ पर आपने डेवलपर ऑप्शन से अगर एफपीएस मीटर डाउनलोड किया उससे कुछ भी काम नहीं होता, वो बेकार में फद्दू उसको फेंक दो। रियल लाइफ अगर एफपीएस मीटर से आप लोग एफपीएस को टेस्ट करते हो गाइस, ज़्यादा better FPS Redmi K fifty i के अंदर देखने को मिलेगा। poco f5 में जहाँ पर इन गेम में gaming के टाइम पे अगर आप लोग बहुत ज़्यादा हॉट ड्रॉप पर लैंड कर दो, एफपीएस ड्रॉप वगैरह कर देता है क्लोज रेंज फाइट के अंदर सिक्सटी, सिक्सटी फोर, ज़्यादा एट्टी फोर तक टच करता है, बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट करता है। 70 लगभग सोच लो आपने 70 एफपीएस पर gaming कर रहा है तो ये फोन सही है। लेकिन गाइस अगर आपको प्रॉपर 90 एफपीएस चाहिए तो Redmi K50i आपको 82 से 84, 85 एफपीएस तक लगभग निकाल के देगा अगर आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर दो तो भी।
मेरे बहुत सारे भाई
बोलेंगे यहाँ पर poco F5 में काफ़ी अच्छी एफपीएस निकल जाता है, बहुत स्मूथ चलता है, स्मूथ तो चल जाता है भाई 60 एफपीएस पर भी बहुत सारे फोन, लेकिन प्रॉपर 90 एफपीएस देना, 80, 80 से ऊपर एफपीएस देना, वो गाइस यहाँ पर Redmi K50i ज़्यादा बेटर होगा उसके लिए। सो ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर दो, दोनों ही फोन में हीटिंग इशू देखने को नहीं मिलता, लेकिन Snapdragon seven gen two, seven plus gen two थोड़ा सा ज़्यादा हीट कर जाता है Poco F5 Redmi K50i से। सो लगभग दोनों फोन के अंदर कोई भी हीटिंग इशू लगभग नहीं है। 42 डिग्री तक टच करता है Poco F5, 41, 42 degree तक Redmi K50i भी टच करता है। तो पर मेरे को बोला जाए gaming के लिए तो कौन सा फोन को परचेस करेगा गाइस, यहाँ पर मैं Redmi K50i को चूज करूंगा। मैंने इसका परफॉर्मेंस देखा है खुद रियल लाइफ में gaming किया गया, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इसके अंदर देखने को मिलता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ। तो एक gaming पर्पस फोन है ज़्यादातर। अगर लोग बात करने वाले गाइस कैमरे के बारे में, सो पर poco F5 में फिर Redmi K50i जो भी परचेस कर रहा है तो उसका रियल मोटिव तो camera हो ही नहीं सकता। फिर भी जिन लोगों को एक ऑलराउंडर फोन चाहिए पर दोनों ही फोन का camera उतना खास आपको देखने को नहीं मिलेगा। Redmi K50i के अंदर जो हम लोग को camera देखने को मिलता है उसमें कैसे पर कलर टोन वगैरह थोड़ा सा यार बेकार मेरे को लगा है। उसका अगर camera फुल camera review चाहते हो, फिर कंपेरिजन वीडियो चाहते हो कमेंट करना जरूर बना दूंगा। लेकिन इस poco F5 के अंदर हम लोग को उससे थोड़ा सा बेटर camera देखने को मिलेगा। लेकिन इस दोनों ही फोन पर camera के लिए नहीं है, एवरेज camera दोनों ही फोन के अंदर देखने को मिल जाएगा।
बोलूँगा camera को आप लोग ख़राब भी नहीं बोल सकते हैं, एवरेज मतलब इस प्राइस के हिसाब से और भी ज़्यादा बेटर होना चाहिए था। इससे अच्छा बेटर camera पर आपको मिल जाएगा अगर आप लोग बस camera के लिए फ़ोन को परचेस करोगे तो। लेकिन ये एक ऑलराउंडर फ़ोन है गाइस, मतलब gaming phone, ज़्यादातर gaming के लिए फ़ोन को लॉन्च किया गया दोनों ही फ़ोन को।
अब हम लोग बात करते हैं गाइस एक और मेन पॉइंट के बारे में, जो कि गाइस पर डेड इशू Redmi या फिर पोको यूजर दोनों को ही भाई मन पे यहाँ पर डर बना रहता है कि डेड ना हो जाए। Redmi K50 के अंदर भी दो एक फ़ोन में डेड इशू देखने को मिला है, poco F5 के अंदर भी। तो यहाँ पर गाइस हम लोग नहीं बोल सकते कि दोनों ही फ़ोन खराब है, क्योंकि Redmi K50i launch हो चुका है, एक साल कंप्लीट हो गया है। और यहाँ पर Poco X3 Pro जो डेड हुआ था एक साल के अंदर ही ज़्यादातर फ़ोन डेड हो गया था, तो ऐसा कोई इशू दोनों ही फ़ोन के अंदर नहीं है। Redmi K50i थोड़ा मोड़ा फ़ोन यहाँ पर डेड हुआ, poco F5 भी डेड हुआ, लेकिन गाइस अगर आपको डेड के लिए बहुत ज़्यादा डर है
तो मैं यहाँ पर आप लोग एक सैम्पल देता हूँ कौन सा फ़ोन आप लोग परचेस करोगे। दूसरा फ़ोन को परचेस करोगे उसके अंदर ग्रीन लाइन इशू आ जाएगा, उसके अंदर भी डेड इशू वगैरह आ सकता है। तो प्रॉब्लम सभी फ़ोन में, तो अगर gaming के लिए परचेस करना चाहते हो
अगर आपको डेड इशू से बहुत ज़्यादा डर है तो फ्लैगशिप फ़ोन को परचेस मत ही करो आप लोग।
लेकिन गाइस अगर आपको डेड इशू को लेकर बहुत ज़्यादा डर है तो गाइस यहाँ पर दो साल का वारंटी देखने को मिलेगा poco F5 के अंदर, तो आपको उसकी तरफ ही जाना होगा। रेडमी के वीडियो के अंदर हम लोग को एक साल का वारंटी देखने को मिलेगा। एक साल बाद फ़ोन अगर ख़राब हो जाए कंपनी उसका जिम्मेदारी नहीं लेगा, लेकिन अगर poco f5 अगर दो साल के अंदर कुछ भी हो जाए तो इसका जिम्मेदारी कंपनी ले लेगा आपका फ़ोन को फ्री में, या फिर रिपेयर कर देगा फिर रिप्लेस कर देगा, रिपेयर ही करते हैं फिर अदर कोई फ़ोन आपको दे देता है। तो अभी हम लोग बात करते हैं गाइस लॉन्ग टाइम gaming के लिए, मतलब गाइस चार पाँच घंटा छः घंटा आप लोग gaming करना चाहोगे उसके लिए कौन सा फोन ज़्यादा बेटर होगा। सो पर दोनों ही फोन में आप लोग पाँच घंटे से ज़्यादा gaming कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर एफ पी एस फ्लैक्चुएट ज़्यादा करेगा poco F5 में, लेकिन एफ पी एस ज़्यादा बेटर मेंटेन करेगा Redmi K50i के अंदर लॉन्ग टाइम में।
ज़्यादा बेटर।
दोनों ही फोन के अंदर हीटिंग इशू नहीं है, दोनों ही फोन को आप लोग gaming के लिए परचेस कर सकते हो गाइस। दोनों ही फोन के अंदर कोई भी फोन में जायरोस्कोप डिले नहीं है, टच भी बहुत ज़्यादा फास्ट है। दोनों ही फोन के अंदर आप लोगों को टू फोर्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट देखने को मिलता है। अगर आपको कम लगता है गाइस दोनों ही फोन के अंदर आप लोगों को गेम में स्पेस जो देखने को मिलता है गेम टर्बो के अंदर से आप लोग इंक्रीज भी कर सकते हो वर्चुअल तरीके से, फिर भी गाइस पर बहुत अच्छे से काम कर लेता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। टच रिस्पॉन्स को भी आप लोग बढ़ा सकते हो। तो इसके लिए आपको एम आई के फ़ोन के साथ कोई भी दिक्कत का सामना करना नहीं होगा। दोनों फोन के अंदर एम आई देखने को मिलता है गाइस। तो एम आई अगर ओ एस के बात करें, ओ एस यहाँ पर लगी लगी फील होता है, लेकिन गाइस दोनों ही फोन के अंदर हम लोगों को ब्लॉटवेयर या फिर अदर कोई एप्लीकेशन वगैरह जो कि फिलहाल फ्री में मिलता है वो बहुत कम देखने को मिलता है, और यूज़र एक्सपीरियंस दोनों का ही काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही स्मूथली चल जाता है दूसरे अगर एम आई या फिर पोको के फ़ोन के साथ अगर हम लोग कंपेयर करें तो। सो ये बताते हैं यार दोनों फ़ोन के अंदर कौन सा फ़ोन को परचेस करना चाहिए। सो गाइस पर अगर मुझे बोलो कि एलेक्स भाई तुझे कौन सा फ़ोन को परचेस करना चाहिए, तो अगर gaming के लिए फिर अदरवाइज सभी रीज़न के लिए अगर हो तो दो साल का वारंटी मिल रहा है, मेरे हिसाब से गाइस poco F5 की तरफ आपको जाना चाहिए। खुद मैं K50i की यूज़ कर रहा हूँ गाइज, एक साल कंप्लीट हो भी चुका है, लेकिन गाइज एक बार फिर भी मैं बोलूँगा poco F5 की तरफ जाना चाहिए। गाइज एक बार दो साल का वारंटी देखने को मिलेगा, और पिछले टाइम पे जो सर्विस से जितना ज़्यादा प्रॉब्लम आया था, फिलहाल के लिए गाइज अगर आपके फ़ोन खराब भी हो जाता है सर्विस से आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। गाइस पहले बार प्रॉब्लम आया था कंपनी का बहुत बदनाम हुआ था, इसलिए दो साल का वारंटी देखने को मिल रहा है। ज़्यादातर आप लोग सेफ में रहोगे और डेढ़ साल बाद अगर बेचे जाओगे रिसेल वैल्यू भी ज़्यादा देखने को मिल सकता है, लेकिन ज़्यादा स्मूथ gaming K50i के अंदर ही देखने को मिलेगा। सो अगर बोले दोनों के अंदर कौन सा फोन को परचेस करना चाहिए, एलेक्स भाई तू होगा तो कौन सा फोन को लेगा? यहाँ पर गाइस मेरे को अगर दिया जाए, खुद कंफ्यूज था, लेकिन भाई फिर भी मैं बता रहा हूँ मेरे को डिस्प्ले सब कुछ सही चाहिए, मैं poco F5 की तरफ ही जाऊंगा अगर सेवेंटी एफ पी एस मिल रहा है तो भी। तो अभी आप लोग कमेंट करो आपको कौन सा फ़ोन की तरफ जाना है। तो K50i भी खराब नहीं है, बोल नहीं सकता भाई। या पर अगर सौ पॉइंट में से अस्सी पॉइंट देता हूँ K50i को और नब्बे पॉइंट देता हूँ poco F5 को, ज़्यादा अंतर नहीं है गाइस। लेकिन, लेकिन आपको मैं रिकमेंड करूंगा अगर प्राइस के हिसाब से अभी आपको परचेस करना है तो वारंटी ज़्यादा देखने को मिलेगा, आप लोग poco F5 की तरफ ही जाओ हो सके तो। चलिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करना, ऐसे कोई वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट कर सकते हो, कोई क्वेश्चन पूछना है तो भी कमेंट कर सकते हो। वीडियो में गाइस दो सौ लाइक कंप्लीट करा देना और सपोर्ट आप लोग कर देना जरूर से जरूर। इंस्टाग्राम पर कोई क्वेश्चन है पूछ सकता है, आपका भाई जरूर रिप्लाई देगा।
और अगर आपको poco F5 के साथ रियल में जी टी नियो थ्री का वीडियो देखना है, लेफ्ट वाला वीडियो को क्लिक करो, और poco F5 का फुल रिव्यू वीडियो देखना है, राइट वाला वीडियो को क्लिक करो।